इस कार्यक्रम के निवेदक हैं बाल ब्रह्मचारिणी जयू दीदी, पूनम दीदी, श्री कुंथु सागर विद्या शोध संस्थान आलते, श्री क्षेत्र कुंथुगिरी तीर्थ, हातकणंगले, जिला कोल्हापुर, महाराष्ट्र।
लेकिन आचार्यों ने कहा है कि पाप कर्म का उदय साथ में रहता है। यदि भोगभूमि है, कुभोग भूमि है, लेकिन पाप कर्म के उदय से उसने अपात्र को दान दिया है, कुपात्र को दान दिया है, इसलिए कुभोग भूमि मिल गई। वहाँ क्या होता है, जो सुभोग में खाने की व्यवस्था है वहाँ कुभोग में खाने की व्यवस्था नहीं है। वहाँ पर मिट्टी खाता है आदि आदि। कोई एक पाँव का है, कोई एक हाथ का है, किसी की एक आंख है, कोई हाथी की सूंड की तरह नाक है जिसकी, हाथी के कान सरीखा कान है, ऐसा लेकर वो कान को बिछा भी लेवे और ओढ़ भी लेवे, इतने बड़े बड़े कान रहते हैं। और अनेक प्रकार के अंडे, अनेक प्रकार के हुंडक संस्थान वाले कुभोग भूमि में जीव रहते हैं और वहाँ से भवनवासी व्यंतर ज्योतिष आदि में उत्पन्न हो जाएंगे, फिर संसार में चले जाएंगे। संसार से मुक्ति नहीं मिलती उनको, दुर्गति ही दुर्गति फिर जा करके हो जाता है। लेकिन सत्पात्र है उनके लिए ऐसी बात नहीं है। हमारे जैनाचार्यों ने पात्र के तीन भेद कर दिए, उत्तम पात्र, मध्यम पात्र और जघन्य पात्र। उत्तम पात्र के अंदर मुनि aryika को गिना है, जो 28 मूल गुणों को निर्दोष पालन करते हैं और अपनी चर्या चारित्र को अच्छा पालन करते हैं। मध्यम पात्र जो है प्रतिमाधारी श्रावक है, वो मध्यम पात्र है, दूसरी प्रतिमा से लगा करके और 11वीं प्रतिमा उत्कृष्ट श्रावक तक। और जघन्य पात्र जघन कहे अविरत सम्यक दृष्टि। जघन्य पात्र जो है वो अविरत सम्यक दृष्टि तो है, लेकिन संयम नहीं है। तो इसलिए उत्तम मध्यम जघन्य तीन पात्र कर दिए।
तो ऐसे जो उत्तम मध्यम जघन्य पात्रों को जो दान करता है उसको उत्तम मध्यम जघन्य भोग में मिल जाती है। देखिए, दान करते समय हमें पूरा सोचना है कि सामने वाला लेने वाला कौन है, उसके अंदर योग्यता कितनी है, वो धर्म का कितना पालन करता है, संयम का कितना पालन करता है, चारित्र का कितना पालन करता है। तो हमारे जैनाचार्यों ने उसको कह दिया है, मिथ्या दृष्टि है, अज्ञानी है, पापी है, मद्य मांस मधु का भोगी है, इस प्रकार का बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, पान पराग, गुटखा आदि आदि खाने वाला है, जो घर से विरत तो हो गया, घर बार तो उसने छोड़ दिया, लेकिन खोटे तपों में पड़ गया, खोटा तप करता है और संयम सहित तप नहीं है। इस प्रकार का जो जीव है वो दान लेने के योग्य नहीं है। नहीं तो क्या होता है, अगर हमने कुपात्र को दान दे दिया तो मार्ग सही नहीं बताता, उसका मार्ग सही नहीं होता, उसके जीवन में और कष्ट आ जाता है। हम अपनी संपत्ति का हमें सदुपयोग करना है, दुरुपयोग करना नहीं करना है। संपत्ति का अगर हमने दुरुपयोग किया, हमने इतना मुश्किल से तो संपत्ति कमाया और दान भी दे रहे, लेकिन दान देने के बाद भी अगर उसका फल कुछ नहीं होता है, पेड़ लगाए और पेड़ में फल नहीं है तो क्या फायदा निकला। ये पपीते देखते हैं ना आप, पपीते के पेड़ रहते हैं तो सारे के सारे पपीता के पेड़ फल नहीं देते, उसमें एक आधा पपीता ऐसा भी रहता है जिस पर फूल तो आता है लेकिन फल नहीं लगता। तो ऐसा अगर हमने पेड़ लगाया और उसमें फल नहीं आया तो लगा, पेड़ लगाने का कुछ भी फायदा नहीं रहता है। इसलिए हमें दान तो करना है, लेकिन सामने वाले को देखना है कि वो कैसा है। देखिए, दान की जहाँ पर बात चर्चा चर्चा की है तो आहार दान, औषध दान, शास्त्र दान, अभय दान, इस प्रकार चार प्रकार के दान बताए।
तो अगर हमारी संपत्ति को, हमारे पैसे को हमने अच्छी जगह नहीं दिया, मिथ्यादृष्टि अज्ञानी को दे दिया, पापी को दे दिया, तो लकड़ी की नाव की तरह नहीं है, पत्थर की नाव की तरह है। पत्थर की नाव है और उसको उसके अंदर बैठ गए तो आप डूबो पांडव ले डूबो यजमान। संयम डूबता है, यजमान को भी डुबा देता है। मेरे को एक दृष्टांत याद आता है, दृष्टांत शास्त्र जहाँ पर भी हैं, कहानियाँ हैं। क्या होता है, एक सेठ जो है किमिच्छिक दान करता था। किमिच्छिक दान किसको कहते हैं? जो मांगे जिसको उसी को दे देता था। दान तो करना है, लेकिन किसको देना है वो उसको विवेक नहीं था। बहुत संपत्ति थी, बहुत संपत्ति, बहुत संपत्ति, कभी भी दान के लिए पीछे हाथ नहीं करता था। लेकिन यहाँ पर विवेक की परम आवश्यकता थी कि जब हम इसको धन दे रहे तो ये धन का सदुपयोग करेगा कि दुरुपयोग करेगा। तो क्या हुआ, उनकी यहाँ एक धीवर जो है पहुंच गया। धीवर जानते आप, जो मछली पकड़ करके बाजार में मछलियों को बेचता है, मछली मार करके अपना जीवन निर्वाह करता है, उसको धीवर कहते हैं। तो मछली मारेगा तो पाप ही करेगा ना, क्योंकि जीवों की हिंसा होगी। तो वो वहां पर पहुंच गया। सेठ जी द्वार पर खड़े थे। अरे भाई तू क्यों आया? बोले मुझको कुछ न कुछ चाहिए। बोले क्या चाहिए? मुझको एक रुपया दे दो सेठ, एक रुपया। पहले एक रुपये की बहुत कीमत हो हो जाया करती थी। या तो सोने का सिक्का रहता था और ये चांदी का सिक्का रहता था। चांदी का सिक्का तो अभी थोड़े दिन पहले ही, पचास पचपन साल पहले ही बंद हुआ। पहले रुपया चांदी का था, अठन्नी चांदी की थी, चवन्नी चांदी की थी, आदि आदि। तो क्या है, एक रुपया उसको मिल गया, दे दिया सेठ जी ने निकाल करके। और वो अब क्या करेगा एक रुपये का, सोच लीजिए। बाजार में गया, धागा खरीद करके लाया, धागा खरीद करके ला करके उसकी जाल बना ली। अब जाल बना करके और नदी के किनारे रोज मच्छी मारना, बेचना। तो इधर क्या हुआ, वो सेठ ने जो कुपात्र को दे दिया दान, मांसाहारी को दे दिया, जीव हिंसक हिंसक को दे दिया, तो उसके रुपये से वो जीव हिंसा करता था। तो वो पाप किसको लग रहा था? सेठ जी को लग रहा था। अब यहाँ पाप का बोझ बढ़ गया, पुण्य का बोझ कम हो गया। तो धीरे धीरे क्या हुआ, सेठ जी की संपत्ति भी धीरे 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 खत्म हो गई। उधर वो मछियारा था, पैसे वाला बन गया, मच्छी मारने का काम बंद कर दिया, दूसरा खोल दिया धंधा आदि आदि इस प्रकार कर दिया। अब सेठ जी की स्थिति ऐसी रह गई, हो गई, सवेरे खाए तो शाम को नहीं और शाम को खाए तो सवेरे नहीं, दीनहीन अवस्था हो गई। वो सोचने लगा, अरे मैं इतना बड़ा दानी, मेरे द्वार से आज दिन तक तो कोई खाली नहीं गया, मैं लेकिन मेरी स्थिति इस प्रकार की। अंदर से बहुत बड़ा दुखी हुआ, सोचा कि इसका मार्ग कहाँ मिलेगा, मेरा ऐसा कौन सा पाप कर्म का उदय है। तब मुनिराज के चरणों में पहुंचता है, तीन प्रदक्षिण लगा के नमस्कार करता है और बैठ करके अपने हृदय की पीड़ा मुनिराज को बताता है, स्वामीन इस प्रकार की स्थिति है, मैं एक बार बहुत बड़ा सेठ था, बहुत बड़ा सेठ और किमिच्छिक दानी था, मैंने आज दिन तक मेरे द्वार से किसी को भी खाली नहीं जाने दिया। इतना धर्म करते हुए भी मेरी स्थिति ऐसी क्यों आई, मैं कैसा, मेरा कौन सा पाप कर्म का उदय है। तब मुनिराज कहने लगे, अवधि ज्ञान लगाया, अरे सेठ जी तुमने अपने जीवन में बहुत बड़ी भारी गलती कर दी। बोले वो क्या? अरे तुम किमिच्छिक दानी तो हो, लेकिन दान किस नहीं देखा तुमने। तुम्हारे पैसे को लेने के लिए योग्य कौन है, तुम्हारी वस्तु को लेने के लिए योग्य कौन है, उसको तुमने नहीं देखा, बहुत बड़ी गलती हुई। बोले स्वामी बताइए। अरे तुमने वो तुम्हारे गांव का जो धीवर है ना, मच्छी पकड़ने वाला, उसको तुमने पैसा दे दिया। अब तुमने पैसा तो दे दिया, तो पैसा देने के बाद उसने क्या किया, बाजार गया, धागा खरीद के लाया, जाल बुनी और उस जाल से प्रतिदिन मच्छी मार करके और पाप कमाता था। वो पाप तुम्हारे सिर पर आया और धीरे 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 पाप ने जो क्या है बोझ बढ़ गया और तुम्हारी धन संपत्ति वैभव आदि आदि पूरा का पूरा नष्ट हो गया और तुम दीनहीन अवस्था में हो गए। तो यहाँ पर के आचार्य क्या कहते हैं कि अगर हम किसी को कुछ दे रहे हैं तो ये हमें पूरा ध्यान रखना है कि हमारी चीज़ का ये उपयोग करेगा कि दुरुपयोग करेगा। बोले महाराज अब उसका रास्ता, बोले तुम क्या करो, धीवर के घर पर जाओ, तुम्हारे पैसे जो, जो बुना हुआ जो जाल है उसको वापस लेकर के आओ, पापाश्रव कम हो जाएगा, तुम्हारा रास्ता वापस खुल जाएगा, तुम वापस जैसे कि तैसे हो जाओगे। गया, फटे टूटे कपड़े, धीवर के द्वार पर पहुंच गया। धीवर ने पहचान लिया उसको, अरे रे सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी, ये क्या आज हमारे द्वार पर क्यों आ गए, क्या ऐसा संकट पड़ गया और आपकी तो हालत बहुत खराब दिख रही है। वो कहने लगा, अरे देख भाई, ये पाप तो हो गया है, मैं तेरे से कुछ मांगने के लिए आया हूं, तू देगा क्या? बोले हाँ, ये तो सारा आप ही का वैभव है, है ना, आप मांगो। तो बोले देख भाई, वो जो सामने जाल लटकी हुई है ना, वो जाल मेरे को दे दे। अरे बोले सेठ जी पुरानी जाल हो गई, आपको तो नया जाल बना करके आपको दे सकता हूँ। नहीं नहीं, हमको नया नहीं चाहिए, हमको तो वापस वही चाहिए। अपनी जाल को वापस लेकर के आते, उसके जाल से होने वाला जो पाप कर्म है वो धीरे धीरे समाप्त होता है और फिर उसका पुण्य बढ़ने लगता है। सेठ जी की स्थिति बराबर हो जाती। ये मैंने कहानी आपके मनोरंजन के लिए नहीं सुनाई है। अभी आपको ये समझना है कि आप क्या करेंगे। आपके पास धन संपत्ति आदि आदि सारा का सारा है, यद्यपि दान देने के लिए, परोपकार करने के लिए मार्ग बताया है, हम मार्ग का अनुसरण करना है, मार्ग के अनुसार चलना है। लेकिन यहाँ पर कहते हैं जैनाचार्य, तुम क्या करो, दान देते समय पूरा का पूरा ध्यान ध्यान दो। उत्तम मध्यम जघन्य पात्र में उत्तम वस्तु दो, अगर तुम्हारे द्वार पर कोई भूखा आया है तो उसको भोजन खिला दो। अगर कोई गरीब है, उसके पास कुछ नहीं है, उसका घर नष्ट हो गया है, तो तुम्हारे पास पैसा है तुम उसका घर बनवा दो। उसके पास व्यापार नहीं है तो व्यापार व्यापार में लगा दो। कपड़े नहीं है तो कपड़ा दिला दो। तो क्या होगा? दो, लेकिन पैसा उसको मत दो। भूखा है तो उसको रोटी खिलाना हमारा धर्म है। दया दत्ती दान जो है, दान के दान के भेद जहाँ पर किए हैं वहाँ दया दत्ती दान है। पुत्र को, दत्तक पुत्र को दान करना है, कन्या दान है और दया दत्ती दान है। जहाँ पर दया दत्ती कहते हैं परोपकार, जो जो लोग हैं, जीव हैं, अपने पाप कर्म के कारण जो दुखी हैं, उनको मार्ग में लगा देना, उनको उनको सहायता कर देना। हम ये करेंगे तो ये उसका उपयोग करेगा कि सदुपयोग करेगा। तुमने शराब पीने वाले को पैसा दे दिया तो वो क्या करेगा? बाजार जाएगा, शराब खरीद करके लाएगा, पिएगा। तो मैंने आपको उसी दिन भी, भी बता दिया ना, हाँ, शराब पीने वाला उसकी हमेशा दुर्गति होती है। स्वयं का जीवन नष्ट करता है और जीवन में पाप ही पाप कमाता है। इसीलिए तुम्हारे पैसे से अगर वो शराब पी रहा है तो धर्म कर रहा है कि अधर्म कर रहा है, पुण्य कर रहा है कि पाप कर रहा है, तो पाप कर रहा है। इसीलिए आचार्यों ने कहा शराबी को कुछ भी सहायता नहीं देने का। सहायता करना है तो इस प्रकार की सहायता करो ताकि वो शराब छोड़ देवे, शराब छोड़ देवे, अपने परिवार का पालन करे और अच्छी तरह से रहे। इस प्रकार का कोई व्यक्ति है तो तुम उसको सहायता करो।
इस कार्यक्रम के निवेदक थे बाल ब्रह्मचारिणी जयू दीदी, पूनम दीदी, श्री कुंथु सागर विद्या शोध संस्थान आलते, श्री क्षेत्र कुंथुगिरी तीर्थ, हातकणंगले, जिला कोल्हापुर, महाराष्ट्र।